Hello guys, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे education gyan यूट्यूब चैनल के अंदर। मैं सौरभ एक बार फिर आपके साथ। गाइस आज जो है इसमें हम पता करने वाले हैं Mhi 01 के मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर या फिर टॉपिक, ठीक है, जो भी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर या फिर टॉपिक हैं। इसमें कुल मिला के देखिएगा इस चौंतीस चैप्टर हैं, तो चौंतीस का चौंतीस आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। वैसे इनमें सिर्फ कुछ ही चैप्टर ऐसे हैं जिनमें से हर बार क्वेश्चन जो है रिपीट ही पूछे जाते हैं, खासतौर पे Mhi 1 के, ठीक है। एम ए हिस्ट्री है आपका IGNOU का है, ये IGNOU यूनिवर्सिटी का, ठीक है। तो गाइस इसमें देखिए सबसे पहली बात तो ये है ये उन स्टूडेंट के लिए है जिनका एग्ज़ाम दिसंबर में होने वाला था, लेकिन उनका एग्ज़ाम अब पोस्टपोन कर दिया गया है। उनके एग्ज़ाम अब February में होने वाले हैं, ठीक है। February फर्स्ट वीक में उनका एडमिट कार्ड आ जाएगा। अभी तक तो फिलहाल यही डिटेल हमें प्राप्त हुई है, बाकी देखते हैं अगर बाद में चेंज होता है तो। लेकिन जब भी अगर एग्ज़ाम होते हैं, फिर वैसे जहाँ तक चांस है February में एग्ज़ाम आपके होते ही होते हैं, ठीक है, तो February में ही आपको ये हो जाएगा, ठीक है, उस समय ही आपका काम आएगा। तो ठीक है, सबसे पहले जो आपकी पहली किताब है आरंभिक मानव समाज की, इसमें कुल मिला के पांच चैप्टर हैं। पांचवा चैप्टर बिल्कुल बेकार है, दुनिया पर असर जो है उसमें से कभी भी क्वेश्चन नहीं बना है आज तक एक बार भी, ठीक है गाइस। इसमें जो है मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप इसमें यूनिट नंबर वन, ठीक है, यूनिट नंबर वन जो है वैसे देखिए बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है शिकार और संग्रहण पर, लेकिन बहुत ज़्यादा मतलब इसमें से चांस है फिफ्टी परसेंट आने का कि आपका जो है ये पेपर में एग्जाम में आ सकता है, फिफ्टी परसेंट चांस इसके हैं, इसलिए आप इसको पढ़िएगा ही पढ़िएगा। पहला चैप्टर तो वैसे भी बुक का हमें पढ़ना ही चाहिए। इसमें आती है बाद में यूनिट नंबर टू और यूनिट नंबर फोर, ठीक है। ये गाइस ये तो जो इसमें यूनिट है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट यूनिट है, इन दोनों का आप ज़रूर पढ़िएगा। यूनिट नंबर जो है पशुपालक खाना बदोश, इसमें से नब्बे परसेंट चांस होता है, हर बार बीस नंबर का क्वेश्चन बनता ही बनता है, ठीक है। और ये चौथा जो है आपका नवपाषाण क्रांति, इसमें जो है नवपाषाण क्रांति का ही क्वेश्चन आता है हर बार, और ये आता है मुख्य रूप से दस नंबर में, ठीक है। तो इसलिए यूनिट नंबर जो है फर्स्ट किताब में से ये आपको क्लियर करनी ही करनी चाहिए, या मेरा सजेशन है, ठीक है। उसके बाद आपकी सेकंड किताब आती है कांस्य युगीन सभ्यताएं, ठीक है। इसमें कुल मिलाकर चार चैप्टर हैं। तो गाइस वैसे देखिए इसमें जो है सबसे जो इम्पोर्टेंट चैप्टर है वो आता है हमारा यूनिट नंबर अठारह और सॉरी यूनिट नंबर आठ, ठीक है। यूनिट नंबर आठ जो है बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लेकिन देखिए इसमें जो है गाइस एक यूनिट नंबर छः और सात ये तीनों ही आपको पढ़नी ही पड़ेगी यूनिट, क्योंकि इसमें से इन तीनों चैप्टर में से बीस नंबर का क्वेश्चन आपका बनता ही बनता है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जैसे फर्स्ट किताब में हम जानते हैं कि इसमें दूसरे और चौथे में से आपका आ सकता है, ऐसा हम यहाँ पे अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं, ठीक है। वो पक्का है वहाँ पे आएगा ही आएगा, लेकिन यहाँ पे ये कह पाना मुश्किल है, क्योंकि इसमें देखिए कांस्य युगीन सभ्यता के ऊपर क्वेश्चन आता है। कई बार कांस्य युगीन सभ्यता में लेखन पूछ लेता है, लेखन दिया गया है आपके आठवीं आठवीं यूनिट में, ठीक है। बाकी कांस्य युगीन सभ्यता अगर समाज के बारे में पूछता है, बाकी चीज़ के बारे में पूछता है, आर्थिक चीज़ें वगैरह, ठीक है, वो आपके यूनिट नंबर सात में दिया गया है। और अगर उसमें कांस्य युगीन सभ्यता में आरंभिक समाज भी पूछ सकता है, उसका आरंभिक सभ्यता किस तरह थी, तो वो यूनिट नंबर छः में है। हम एक तरह से कह सकते हैं कि तीनों चैप्टर को मिला के एक ही हम टॉपिक क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है।
तो बाकी आगे चलते हैं, अब आती है आपकी तीसरी। फिर हम गाइस पढ़ते हैं तीसरी किताब की, और तीसरी किताब जो है उसमें आपका देखिए, इसमें जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है, वैसे कोई चैप्टर है नहीं, लेकिन फिर भी जो है इसमें आपको यूनिट नंबर तेरह पढ़नी ही पड़ेगी, ठीक है। यूनिट नंबर तेरह जो है रोमन साम्राज्य है, बहुत ज़्यादा बार मतलब इसकी संभावना होती है आने की। अगर आपके पास टाइम हो तो आप यूनिट नंबर तेरह पढ़ सकते हैं तीसरी किताब में से, ठीक है। नहीं तो अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप एम टाइम पे वीडियो देख रहे हैं तो बाकी आप इसको छोड़ भी सकते हैं, इससे कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। अगर आपके पास मतलब आप टाइम से करते हैं कवर अच्छे से करना चाहते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप यूनिट नंबर ट्वेल्व भी कर ले। वैसे इसकी ज़्यादा संभावना नहीं होती है प्राचीन यूनान की, पर कभी कभार बाई चांसली बारह में से क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। बाकी इसमें से कोई क्वेश्चन नहीं बनता है। अब आती है हमारी नेक्स्ट बात, ठीक है, नेक्स्ट किताब। नेक्स्ट किताब है, उसमें से भी गाइस कुछ भी नहीं बनता है, यानी कि यूनिट चौदह, पंद्रह और सोलह। वैसे उसमें से कुछ भी नहीं बनता है, लेकिन फिर भी आप जो है एक बार के लिए यूनिट नंबर चौदह पढ़िए, क्योंकि उसमें जो है अंदर से चैप्टर के पूछ लेता है, ठीक है। इसमें जो है गाइस आपकी यूनिट नंबर चौदह में जो है तीन टॉपिक बनते हैं, वैसे लैटिन अमेरिका का है, ठीक है। इसमें जो है लेकिन मुख्य रूप से जो आता है आपका आता है माया सभ्यता का, ठीक है। एक तो आपका माया सभ्यता आता है, दूसरा है इसमें आपका एजटेक सभ्यता, ठीक है। दूसरा एजटेक सभ्यता है इसके अंदर, ठीक है। ये दो सभ्यता इसके अंदर दिखाई गई है, वैसे तीन है इसमें, ये मुख्य रूप से दो सभ्यता है, ये जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये दस नंबर में कई बार बन जाती है, इसलिए इसको आप ज़रूर पढ़िएगा। फिर आगे चलते हैं हम नेक्स्ट बुक के ऊपर, ठीक है। धर्म राज्य और समाज में इसमें कुल मिलाकर सत्रह अठारह उन्नीस तीन यूनिट दी गई है, लेकिन इसमें यूनिट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर भी मैं आपको एक बार कहना चाहूँगा कि आप जो है अगर आपके पास टाइम है तो आप यूनिट नंबर उन्नीस इसकी पढ़ लीजिएगा, जिसका नाम है चीन चैप्टर का, ठीक है। वैसे इस पर उसके ऊपर भी क्वेश्चन बहुत ही कम चांस है बनने के, फिर भी लेकिन आपको मैं अगर आपके पास टाइम है तो आप ज़रूर पढ़िएगा, नहीं तो कोई पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आती है नेक्स्ट किताब, ये आपकी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट किताब है, ठीक है, जिसका नाम है सामंतवाद। गाइस इसमें से बीस नंबर का क्वेश्चन आपका पक्का बनता ही बनता है सामंतवाद का, ठीक है गाइस। इसमें क्या है कि इसमें बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, ठीक है, ये चार यूनिट दी गई हैं। इसमें देखिएगा इस वैसे जो है यूनिट नंबर आपके बीस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सामंतवाद है विभिन्न दृष्टिकोण, जिसमें कि हेनरी पेरन के विचार भी काफ़ी बार पूछे जाते हैं, ठीक है। यूनिट नंबर बीस आप इसकी ज़रूर करिएगा, और साथ साथ में यूनिट नंबर इक्कीस ये भी आप ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि वैसे इक्कीस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर लेकिन ये बीस वाले चैप्टर को समझने के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी है इक्कीस यूनिट, इसलिए आप इसको भी पढ़िएगा। इससे आपको सामंतवाद की जो व्यवस्था थी, जो भूमिका पर आधारित थी, वो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद आती है यूनिट नंबर बाईस। यूनिट नंबर बाईस में क्या इंपॉर्टेंट है कि इसमें जो है सामंतवाद के चरण पूछे गए हैं, क्योंकि ये तीनों टॉप यूनिट मिलाकर जो है एक ही मतलब टॉपिक एक ही है ये, ठीक है।
अब ये जब टॉपिक एक ही है तो टॉपिक में मतलब क्वेश्चन घूम जाता है, पर लेकिन आएगा इन्हीं तीन यूनिट के अंदर से ही, ठीक है। लेकिन क्या है कि यूनिट नंबर चौबीस आपका जो सॉरी तेईस यूनिट है उसमें सामंतवाद का पतन पूछा गया है, उसमें साथ में व्यापार भी बताया गया है, साथ साथ में उसका पतन भी बताया गया है सामंतवाद का। इसमें जो है यूनिट नंबर चौबीस में से, वैसे देखिए बहुत ज़्यादा नहीं है, छोटा लिख देता हूँ मैं इसको, यूनिट नंबर चौबीस में से आप सामंतवाद का पतन किस तरह हुआ छोटा सा टॉपिक उसका निकाल के पढ़ लीजिएगा, बाकी इसकी कोई ज़रूरत नहीं है वैसे, ठीक है। अब आती है हमारी नेक्स्ट किताब मध्ययुगीन संसार में व्यापार और वाणिज्य। इसमें देखेगा इस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं है वैसे ही, जो आपकी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो पहली किताब है, ठीक है। बाकी मैंने आपको सब बता ही दिया है। और ये वाली सामंतवाद की किताब जो है ये आपकी बहुत ही इंपॉर्टेंट किताब है। इसमें जो है फिर भी वैसे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है इस वाले चैप्टर, इस वाले बुक को उठा के देखने की भी, लेकिन फिर भी एक परसेंट को जो है इसमें यूनिट नंबर आप चौबीस देख सकते हैं एक बार को, ठीक है। यूनिट नंबर चौबीस आप इसको कर सकते हैं इसमें, बाकी इसमें कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। फिर आती है आपकी नेक्स्ट बुक गाइस, इसमें नेक्स्ट किताब जो है इसमें एक यूनिट नंबर आती है आपकी उनतीस, ठीक है, धार्मिक संस्था। ये काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है धार्मिक संस्था वाला, ठीक है, इसको आप ज़रूर पढ़िएगा। इसमें मार्टिन लूथर के विचार वगैरह दिए गए हैं, शायद उसको आप अच्छे से पढ़िएगा। ये इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। बाकी आपकी लास्ट किताब जो आती है उसमें गाइस वैसे जनसंख्या जो है वो आपकी एम एच आई फाइव में ज़्यादा कवर करती है अच्छे से, इसमें कुछ नहीं है। बाकी यूनिट नंबर एक बत्तीस, ठीक है, लेकिन जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यूनिट है वो आपको मैं बता चुका हूँ कौन कौन सी है, ठीक है। एक बार मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ गाइस, ठीक है। एक तो आपकी यूनिट नंबर दो और यूनिट नंबर चार, ठीक है, मैंने ये कवर कर रखा है, ठीक है। यूनिट नंबर आपकी दो और चार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यूनिट नंबर ये छः सात तीनों ही आपको पढ़नी पड़ेगी, इसलिए बीस नंबर का क्वेश्चन आता ही है, जैसे मैंने आपको बताया इसमें। बाकी यूनिट तेरह भी कर लीजिए, इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है वैसे, ठीक है। तेरह इंपॉर्टेंट कह सकते हैं हम बारह और चौदह की उसमें, ठीक है। और फिर आती है हमारी यूनिट नंबर उन्नीस, हम इसको भी इम्पोर्टेंट कह सकते हैं एक बार के लिए। और ये जो है ये तीनों ही यूनिट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब हमारा सीधा सीधा बनता है बीस नंबर का क्वेश्चन यहाँ से, बीस नंबर का क्वेश्चन यहाँ से बनता है। अगर इनको छोड़ दे बीस नंबर का यहाँ से बनता है, साठ नंबर का आपका सीधा सीधा बन गया। इसलिए दस दस नंबर के जो क्वेश्चन है वो हर बार घुमा दिए जाते हैं, इसलिए इसमें से भी आ सकता है वो। और क्या है कि सामंतवाद के अंदर से भी आ सकता है, दोनों क्वेश्चन भी बन जाते हैं एक साथ, ठीक है। इसलिए इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। बाकी यूनिट नंबर चौबीस और आपकी उनतीस और बत्तीस आप कर लीजिएगा, वैसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आप छोड़ भी देते हैं इनको, छोड़ना चाहते हैं तो छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। इसकी बजाय आप जो है यूनिट नंबर चौबीस एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे सॉरी तेईस है यूनिट, ठीक है, यूनिट नंबर तेईस जो है आपके सामंतवाद का पतन, इसका छोटा सा टॉपिक दिया गया है, वो आप इसको पढ़ लीजिएगा। बस गाइस इतना ही था इस video में।
उम्मीद करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आएगा। और हाँ, इंपॉर्टेंट चैप्टर की जो वीडियो है ये, इनमें से काफ़ी सारी वीडियो बनाई जा चुकी हैं चैनल के ऊपर। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा पीडीएफ का, playlist सॉरी playlist में playlist का लिंक मिल जाएगा। आप वहाँ से जाकर डायरेक्ट जो है playlist में विजिट कर सकते हैं और वहाँ आपको सारी वीडियो मिल जाएंगे, ठीक है। इस पर Mhi 5 की और 4 की वीडियो आपको बता दी गई है, Mhi 2 की बता दी गई है, ठीक है। उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो आप चैनल के ऊपर भी देख सकते हैं। बस गाइस आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है, और हो सके तो वीडियो को आप शेयर भी जरूर कर दीजिए। इस video में इतना ही था गाइस, मिलते हैं जल्दी अगली video में। Thank you guys.